तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? Welcome to my channel star car reviews. अगर आप भी 2023 में एक नई कार लेने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। तो हम बात करने जा रहे हैं भारत में मिलने वाली सबसे ज़्यादा असुरक्षित सेवन कारों की। जी हाँ दोस्तों, टॉप सेवन अनसेफ कारों की। कि ग्लोबल एन कैप द्वारा या तो ज़ीरो स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है या तो फिर एक या दो स्टार की रेटिंग मिली है। ऐसी गाड़ियाँ हैं दोस्तों जो बड़े एक्सीडेंट तो छोड़ो, ये आपको छोटे एक्सीडेंट में भी नहीं बचा पाएगी। 2023 में भी कुछ ऐसी कंपनी हैं जो अपने कार मॉडल को सेफ्टी पैरामीटर में ऐसा कहती हैं कि भारतीय सेफ्टी मानक में ये कारें सुरक्षित हैं, लेकिन जब उन कार की ग्लोबल लेवल पर क्रैश टेस्टिंग होता है तो सारे परखच्चे उड़ जाते हैं। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के उन कारों के बारे में आज बात करते हैं। नंबर सेवन पर हमने रखा है मारुति वैगनार को। ये मारुति की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कारों में से एक है। ये भी सेफ्टी रेटिंग में टू स्टार लेकर आती है। इसको भी ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्टिंग में अडल्ट में टू स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में भी केवल टू स्टार ही मिले हैं, जो कि पुअर सेफ्टी रेटिंग मानी जाती है। तो दोस्तों, ये भी एक अनसेफ कार है। तो दोस्तों, ये कार आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। अगर हम इस कार के प्राइस की बात करें तो ये पाँच लाख पचास हज़ार से लेकर सात लाख पचास हज़ार तक जाती है। शायद माइलेज और लुक्स भारी पड़ रहा है सेफ्टी के आगे। तो दोस्तों, जान से प्यारी नहीं होती लुक्स और माइलेज। तो दोस्तों, नंबर छः पर हमने रखा है रेनॉल्ट की क्विड को। तो ये कार भी आपकी फैमिली के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है, क्योंकि इसको भी क्रैश टेस्टिंग में एडल्ट सेफ्टी में टू स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में भी टू स्टार मिले हैं। तो दोस्तों, रेनो की क्विड आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं रहने वाली है। इसका एक्सोरूम प्राइस चार लाख पचास हज़ार से लेकर छः लाख तक जाता है। तो दोस्तों, नंबर पाँच पर आती है आई टेन नियोज। हम बात कर रहे हैं हुंडई आई टेन नियोज की। ये भी टू स्टार रेटिंग के साथ आती है। इसको भी ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्टिंग में एडल्ट में टू स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में भी टू स्टार मिले हैं। तो दोस्तों, ये गाड़ी भी आप और आपकी फैमिली के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। अगर प्राइस की बात करें तो इस कार का एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख पचास हज़ार से लेकर आठ लाख पचास हज़ार तक जाता है। तो दोस्तों, अगर आप इतना पैसा खर्च कर रहे हो तो ऐसी गाड़ी खरीदने का कोई फ़ायदा नहीं। अगर आप इतना पैसा खर्च कर रहे हो तो आपको ऐसी गाड़ी लेनी चाहिए जो आप और आपकी फैमिली के लिए सेफ़ हो। तो दोस्तों, नंबर फोर पर आती है मारुति की ये मारुति स्विफ्ट। ये car global NCAP crash testing में सिर्फ वन स्टार लेकर आती है, जो कि इस कार को काफ़ी अनसेफ बना देती है। तो इसको भी अडल्ट में वन स्टार और चाइल्ड में भी वन स्टार मिलता है।
तो ये रेटिंग देखकर आप खुद ही समझ गए होंगे कि ये कार आपकी फैमिली के लिए कितनी अनसेफ है। इसका प्राइस छः लाख से लेकर नौ लाख तीन हज़ार एक्स शोरूम प्राइस तक जाता है। दोस्तों, मैंने इस कार के कई ऐसे हादसे देखे हैं जिससे मेरी रूह अंदर तक कांप गई। नंबर तीन पर भी मारुति की ही इग्निस कार है, जो आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदनी चाहिए। हाल ही में की गई एन कैप क्रैश टेस्टिंग में इग्निस को एडल्ट में वन स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में ज़ीरो स्टार रेटिंग मिली है। बड़ों के साथ साथ आपके बच्चे भी सेफ नहीं है इस कार में। ये कार आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदनी चाहिए। ये कार आपको पाँच लाख चालीस हज़ार से लेकर सात लाख सत्तर हज़ार एक्स शोरूम प्राइस तक मिलती है। दो पर आती है मारुति की ही इको, जो आप और आपकी फैमिली के लिए बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। इसको global N CAP crash testing में एडल्ट में ज़ीरो स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में टू स्टार मिले हैं। छोटे मोटे एक्सीडेंट में भी आप और आपका परिवार इस कार में सेफ नहीं है। अगर प्राइस की बात करें तो ये एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख बीस हज़ार से लेकर छः लाख पचास हज़ार तक जाती है। और नंबर एक पर आती है मारुति की ही एस्प्रेसो। इसको एन कैप क्रैश टेस्टिंग में एडल्ट में एक स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में ज़ीरो स्टार मिला है। इसका एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख तीस हज़ार से लेकर सात लाख तक जाता है। यह कार तो आपकी फैमिली के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। तो दोस्तों, एक बात है, भारत की सबसे ज़्यादा कार बेचने वाली कंपनी अगर इस तरह की रेटिंग लेकर आएगी तो दोस्तों सवाल तो उठेगा ही। दोस्तों, ये भी जान लीजिए कि आप सोच रहे होंगे कि मेरी कार फाइव स्टार रेटिंग है तो मैं किसी भी स्पीड पर ड्राइव कर लूँ तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। अगर किसी भी फाइव स्टार रेटिंग कार का सौ की स्पीड में एक्सीडेंट होता है तो उसमें जान जाने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है। ऐसे ही दोस्तों, ज़ीरो, एक या दो रेटिंग वाली कार का चालीस या पचास की स्पीड पर भगवान ना करे एक्सीडेंट होता है तो उसमें भी जान जाने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो आपको अपनी स्पीड लिमिट कंट्रोल करनी होगी। तो दोस्तों, भारत में टाटा ने, महिंद्रा ने कर दिखाया है कि भारत में भी फाइव स्टार रेटिंग कारें बन सकती हैं। तो दोस्तों, महिंद्रा और टाटा की ये कारें एन कैप क्रैश टेस्टिंग में ही नहीं, इन कार के जो रोड पर एक्सीडेंट हुए हैं उनमें भी ये कारें सेफ निकल कर आई हैं। दोस्तों, मैं आपसे यही कहना चाह रहा हूँ कि जो भी कार आप लेने का प्लान कर रहे हो उसमें आप यही ना देखें कि इसमें कितने एयरबैग हैं, सेफ्टी ब्रेकिंग सिस्टम है, इसके साथ ये भी देखें कि कार की बिल्ड क्वालिटी और इसको global N CAP crash testing में कितने रेटिंग मिले हैं। तो दोस्तों, लोगों के साथ साथ गवर्नमेंट को भी इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि माइलेज से ज़्यादा सेफ्टी पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अपनों से बढ़कर माइलेज नहीं होती। दोस्तों, ये थी कुछ बातें जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था। आपके क्या विचार हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो में नई कार के साथ। धन्यवाद।